हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं truck tyre को लेकर। Underload, overload, radial tyre, nylon tyre, front tyre, आपको कौन सा टायर लगाना चाहिए। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको टायर दिखाते हैं। जितना सारा ट्रक लवर है और आप टायर लगाना चाहते हैं तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें अंडरलोड का टायर लगाना है या ओवरलोड का टायर लगाना है, कौन सा अच्छा होगा कौन सा सही नहीं होगा। तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए, आज हम आपको समझाने वाले हैं truck tyre को लेकर, जो कि underload, overload, nylon, radial, front tyre. Radial में आपको कौन सा लगाना चाहिए, लाइलून में आपको कौन सा लगाना चाहिए, कैसा आपका लॉन्ग लास्टिंग होगा, उसी हिसाब से आपको हम टायर दिखाएंगे। अगर आपका ट्रक लॉन्ग रूट में चलता है या लोकल रूट में चलता है तो आपको कौन सा टायर लगाना चाहिए। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको टायर दिखाते हैं। सबसे पहले हम आपको अंडरलोड का टायर दिखाते हैं। देख सकते हो ये अंडरलोड का टायर है, लेकिन आप ओवरलोड में भी चला सकते हो। इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि आप ओवरलोड में चला सकते हो, क्योंकि अगर आपका कट जाता है टायर तो उसमें MRF कंपनी आपको वारंटी गारंटी नहीं देगा। MRF कंपनी क्या, कोई भी कंपनी आपको वारंटी गारंटी नहीं देता है। अगर फूल जाए या इसका तार छोड़ दे, उसके लिए आपको MRF कंपनी गारंटी देता है। उसके बाद आपका टायर बास्ट हो जाए, अगर खुद ही बास्ट हो जाए तो आपको टायर आप कंपनी रिप्लेस देगा। अगर आपका गिट्टी या कोई भी ऐसा सामान जिससे टायर कट सकता है, उस चीज़ से अगर कट जाए तो आपको MRF कंपनी रिप्लेस नहीं देगा। इसका बीट पैटर्न देखिए कितना बढ़िया है। और अगर आप लॉन्ग रूट में चलते हैं तो आपको इसी टायर को लगाना चाहिए, क्योंकि इसका घिसाई कम है और ये टायर हीटिंग भी प्रॉब्लम नहीं आता है, यानी कि ये टायर हीट नहीं होता है। इसमें आप air pressure रख सकते हो लगभग 120 से 150 के आसपास, और इसमें आप लोड क्षमता ले सकते हो लगभग 36 कुंटल के आसपास सिंगल टायर में। अगर आप डबल टायर लेते हो तो डबल टायर के हिसाब से आप प्लस कर लीजिएगा। टायर तो आपने पूरा देख लिया चारों तरफ से। ये है MRF का स्टील मसल S3K4, जिसका साइज है 295, 90 और 20। इस टायर को आपको ख़रीदने के लिए लगभग 23,900 के आसपास में आपको खर्चा करना पड़ेगा। और ये टायर आपको किसी भी MRF showroom पर मिल जाएगा। अगर आप अंडरलोड में चलाते हैं तो आपको ये टायर लेना चाहिए। अगर आप ओवरलोड में भी चलाते हैं और इस टायर को लगाते हैं तो आपका कोई दिक्कत नहीं आएगा। इसका प्राइस आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा 23,900 के आसपास। तो चलिए हम आपको नेक्स्ट टायर दिखाते हैं।
यह है नेक्स्ट टायर, जिसका बीट काफ़ी शानदार और ज़बरदस्त है। आप देख सकते हैं इसका बीट उससे काफ़ी अलग है और ये भी आपको रेडियल में देखने को मिलता है। यह है ओवरलोड का टायर। इसमें आप air pressure रख सकते हो मैक्सिमम 150 के आसपास, उससे आप ज़्यादा भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगर आप फुल ओवरलोड में चलते हो तो इस टायर में आप air pressure रख सकते हो 180 के आसपास। इसमें आप लोड क्षमता ले सकते हो लगभग 40 कुंटल के आसपास सिंगल टायर में। इसमें भी आपको सेम वारंटी और MRF का सेम सर्विस मिल जाएगा। आप इसे यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा टायर है। अगर आप लॉन्ग रूट में चलते हो तो इस टायर को आप लगा सकते हो, क्योंकि इसमें भी हीटिंग का प्रॉब्लम नहीं आता है। और रेडियल टायर हीटिंग का प्रॉब्लम ना के बराबर आता है, इसलिए लोग रेडियल टायर लगाते हैं। लाइलून के हिसाब से लाइलून टायर का हीटिंग प्रॉब्लम ज़्यादा रहता है, इसलिए आप रेडियल टायर लगाइए। और इस टायर का आपको मार्केट प्राइस मिल जाएगा 25,300 के आसपास सिंगल टायर का। तो आप MRF showroom पर जाइए और इस टायर को भी ले सकते हो। तो चलिए हम आपको नेक्स्ट टायर दिखाते हैं। बात कर लेते हैं लाइलून टायर को लेकर। नेक्स्ट है लाइलून टायर, जो आपको ये लोकल में आपको बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है, अच्छा सर्विस देगा आपको। बीट पैटर्न देख लीजिए, बढ़िया माइलेज मिल जाएगा और आप ओवरलोड में चला सकते हैं इस टायर को। अगर आप लोकल चलते हो तो इस टायर को आप लगा सकते हो। ये आपके ट्रक के लिए बहुत बढ़िया टायर होने वाला है। ये लाइलून में देखने को मिलता है। इसमें आप मैक्सिमम air pressure रख सकते हैं 115 के आसपास। इसमें आप मैक्सिमम लोड ले सकते हैं 30 कुंटल तक। अगर आप लोकल रूट में चलते हैं तो इस टायर को लगाना चाहिए, ये लोकल रूट का आपको अच्छा सर्विस देगा। ये है MRF का सुपर लक 50 plus R, जिसका साइज है 1020। इसका प्राइस आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा 20,150 के आसपास। इस टायर को भी आप ले सकते हैं। इसके साथ एक इंच ट्यूब और एक फलाप भी मिलता है कंपनी की तरफ से। जितना सारा टायर आपको हम दिखाएं उसके साथ आपको ट्यूब और फलाप टायर के साथ में मिलता है। तो चलिए हम आपको नेक्स्ट टायर दिखाते हैं। तो नेक्स्ट है MRF का फ्रंट टायर, जो कि लाइलून में आता है। ये ट्रक के सामने में लग जाएगा। इसका पैटर्न देख लीजिए, बहुत बढ़िया पैटर्न है। इस टायर का घिसाई भी कम है। इसका बीट और पैटर्न के वजह से ट्रक का जो स्टीयरिंग है बहुत हल्का रहता है। और उसके साथ ये लाइलून टायर है, और लाइलून टायर का आप तो जानते ही हैं, लाइलून टायर लगाने से आपका स्टीयरिंग हल्का रहता है, क्योंकि ये टायर बैठता नहीं है। रेडियल टायर आपका बैठ के चलता है, लेकिन ये खड़ा होके चलता है, इसलिए इसका इस टायर को लगाने से आपका स्टीयरिंग बढ़िया तरीके से काम करेगा। इसमें आप मैक्सिमम लोड ले सकते हैं 30 कुंटल के आसपास। इसमें भी आप सेम air pressure रख सकते हैं 120 के आसपास मैक्सिमम। इसमें भी आपको ट्यूब फलाप साथ में मिलता है।
ये है MRF का सुपर मिलन 99 प्लस, जिसका साइज है 1020। इसका प्राइस आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा 18,300 के आसपास। तो चलिए हम आपको नेक्स्ट टायर दिखाते हैं। ये टायर भी आपको किसी भी MRF showroom पर मिल जाएगा। नेक्स्ट है ये टायर, जो कि 707 स्टार के नाम से जाना जाता है। कंपनी ने नया ही लॉन्च किया है इसे। पहले 707 आता था, लेकिन अभी 707 स्टार आ रहा है। तो आप ज़रूरी से लगाइए। इसका बीट पैटर्न उस टायर के जैसे सेम ही है। इस टायर का क्वालिटी उससे थोड़ा बढ़िया किया है, जो 707 होता है उससे थोड़ा इसका बढ़िया क्वालिटी में MRF company ने बनाया है। और ये 707 स्टार के नाम से जाना जाता है। परफॉर्मेंस भी आपको उससे थोड़ा बेटर मिलेगा। स्टार का आप यूज़ कर सकते हैं। स्टार में भी आपको लोड क्षमता सेम ही देखने को मिलता है 30 कुंटल तक। और इसमें भी आप air pressure रख सकते हैं 120 के आसपास। ये टायर भी आपको लाइलून में देखने को मिल जाएगा। इसमें भी सेम वारंटी सेम गारंटी आपको देखने को मिल जाएगा। इस टायर का अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा 19,100 के आसपास। तो आपको किसी भी MRF showroom पर मिल जाएगा। ये है MRF का सुपर लक 707 स्टार, जिसका साइज है 1020। और हम आपको जितना सारा टायर दिखाएं सब 16 पलाई में आता है। और MRF company का 16 पलाई MRF company बनाता है। अगर आप सोच रहे हैं कि दूसरा कंपनी 18 पलाई का बनाता है तो इससे ज़्यादा बढ़िया होगा, तो ऐसा बात नहीं है। MRF company 16 पलाई में ही बहुत आपको अच्छा परफॉर्मेंस देता है। अगर MRF company का कोई भी टायर अगर प्रॉब्लम हो जाए तो MRF company आपको रिप्लेसमेंट देगा। उसके लिए आपको MRF showroom पर जाना पड़ेगा और टायर को जमा कराना पड़ेगा। 10 से 15 दिन में आपको टायर रिप्लेस करके देगा MRF company. और अगर इसमें से आपको कोई भी टायर में कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, उसके लिए हम आपको एक अलग सा वीडियो बना देंगे। इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत।